जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं श्रीलंका और वेस्ट इंडीज़ के बीच खेला जाने वाला थर्ड ओडीआई मैच, जो कि यहाँ से आपको खेला जाता हुआ दिखाई देगा 26 अक्टूबर को दोपहर के दो बज के तीस मिनट पे। इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि जब यहाँ पे pallekele क्रिकेट स्टेडियम के अंदर मैच होता है तो किसको यहाँ से हेल्प मिलता है पिच से, बैट्समैन के लिए अच्छा रहता है या फिर बॉलर्स के लिए। जो इस सीरीज़ के दो मैचेस खेले गए वो इसी वेन्यू पे खेले गए हैं, तो उस मैच को भी हम यहाँ पे डिटेल में एनालिसिस करेंगे। तो शुरू से एंड तक वीडियो को कंप्लीट वॉच करिएगा ताकि आप सभी इन्फॉर्मेशन को जान सके और इस मैच में अच्छी सी टीम बनाकर अच्छी अमाउंट विन कर सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते बिना किसी देरी के। वीडियो शुरू करने से पहले एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किए तो टेलीग्राम चैनल जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। जो भी इस मैच का Pitch Report होगा, playing 11 होगा और जो भी यहाँ पे अपडेट होगा वो सब आपको यहीं पे मिलेगा, इसलिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट में पिन किया हुआ मिल जाएगा, तो जल्दी से जाकर टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। और एक, एक इंपॉर्टेंट बात, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि फ्यूचर में हम जो भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते बिना किसी तरीके, तो यूज्ड पिच इस मैच में यूज़ हो सकता है कि आपके यहाँ पे ऑलरेडी दो मैचेस इस सीरीज़ के हो चुके हैं, तो इस मैच में यूज्ड पिच हो सकता है। पिच जो है बैटिंग फ्रेंडली रहती है, लेकिन इस सीरीज़ में अभी थोड़े कम रन बनते हुए नजर आए हैं अभी तक जो दो मैचेस खेले गए, और स्पिनर्स तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल निभाएंगे नो डाउट। बात करते हैं यहाँ पे लास्ट के कुछ मैचेस की स्टैट्स की, तो लास्ट मैच जो इस टीम इस ही दोनों टीम के बीच खेला गया था उसमें टीम ने पहली बल्लेबाजी करते हुए 189 रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी। टीम जब चेस करना है टारगेट को तो 190 रन बनाई। उससे पहले जो यही दोनों टीम के बीच में मैच हुआ था उसमें 185 यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए बनाए थे 39 ओवर्स में, और जब श्रीलंका की टीम यहाँ पे चेस करने है तो 234 रन बना के टारगेट को चेस कर ली थी। लास्ट के जो पांच मैचेस खेले गए हैं उसमें से दो मैचेस बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम ने यहाँ पे विन किए हैं। सेकेंड इनिंग में बैटिंग करना थोड़ा सा इस मैच में डिफ़िकल्ट हो सकता है क्योंकि पिच जो है वो स्लो होते जाएगी, जिसके कारण स्पिनर्स गेम में आएंगे, बॉल टर्न होगा, तो सेकेंड इनिंग में इस मैच में थोड़ा सा यहाँ पे बैट्समैन को दिक्कत आ सकता है। बाकी ओडीआई स्टैटिस्टिक्स आप यहाँ पे डाटा देख सकते हो। हम डायरेक्ट यहाँ पे पेसर से स्पिन के डाटे की बात करते हैं तो लास्ट के जो पांच मैचेस वेन्यू पे खेले गए हैं उसमें उन्नीस उनतीस विकेट यहाँ पे पेसर्स को मिले थे, जिसमें से पहली पारी में चौदह विकेट, दूसरी पारी में पंद्रह विकेट, राइट आर्म फास्ट के नाम यहाँ पे चौबीस विकेट है, लेफ्ट आर्म फास्ट के नाम पाँच विकेट। वहीं पे स्पिनर्स की बात करें तो टोटल थर्टी विकेट्स स्पिनर्स ने निकाले हैं। पहली पारी में अठारह विकेट, दूसरी पारी में बारह विकेट, राइट आर्म ओवर के नाम सात विकेट, लेग ब्रेक स्पिनर्स के नाम छः विकेट, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के नाम छः wicket and left arm chinaman के नाम यहाँ पे एक विकेट है। लास्ट मैच में यहाँ पे आप देख सकते हो स्पिनर्स ने डोमिनेट किया था नौ विकेट और यहाँ पे पेसर्स को पाँच विकेट मिले थे। तो स्पिनर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, जैसे कि हसरंगा हो जाएंगे, हसरंगा हो जाएंगे, फिर उधर से रोस्टन चेज वगैरह हो जाएंगे। तो ये सब प्लेयर्स आपके लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, आप ये सब प्लेयर पे ध्यान देके चलिएगा। प्लेइंग इलेवन की बात करें तो श्रीलंका का प्लेइंग इलेवन आपको कुछ इस तरह से देखने को मिल सकता है। अविष्का फर्नांडो और निशान मधुशंका का ओपनिंग करते हुए कुशल मेंडिस, फिर यहाँ से समा विक्रमा, चरित असलंका, कमिंदु मेंडिस, वनिंदु हसरंगा, वेंडरसे, जनित लियानगे, फर्नांडो और तीक्षणा आपको खेलते हुए नजर आएंगे। वेस्ट इंडीज की तरफ से Brandon King, Athanaze, Keacy Carty, Shai Hope, फिर रदरफोर्ड, रोस्टन चेज, सेफर्ड, फिर अल्जारी जोसेफ, मोटी, फिर यहाँ से सामार जोसेफ और जेडन सील्स आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। तो ओवरऑल बात करें तो बैटिंग के लिए सरफेस अच्छा रहना चाहिए और यहाँ पे आपके लिए स्पिनर्स यहाँ पे डोमिनेट करते हुए आपको दिखेंगे। तो स्पिनर्स को आपको यहाँ पे अपने लिए कंसिडर करके चलना है। बाकी इस वीडियो में I hope video आपको अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर से कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि हम जो भी फ्यूचर में वीडियो ला रहे हैं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। और अगर अभी तक आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किए तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।